नमस्कार, pushpa 2 पे बात करेंगे। तो भैया pushpa 2 झंडे गाड़ने जा रही है। अब मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ ना, ये वीडियो मैं आपको पूरा बताऊंगा और उसके बाद में वीडियो के एंड में एक बोनस अपडेट भी दूंगा। आप कंप्लीट वीडियो देखो पूरा तसल्ली से। तो जो ट्रेड एनालिस्ट होते हैं ना, उन्होंने बोला है कि 270 करोड़ का कलेक्शन है, जो मतलब फर्स्ट डे ये करेगी, उसमें 200 करोड़ ओनली डोमेस्टिक कलेक्शन है। आप इमेजिन करो 270 करोड़ पहले दिन का। हाइप इसकी बहुत धांसू है पुष्पा भाऊ की, फैंस रेडी हैं उनके, और allu arjun के फैंस तो आप जानते ही हो कितने क्रेजी हैं। वैसे फैंस तो हमारे भी बहुत हैं, पर क्या करें, घर वाले सर्दी में चलाने नहीं देते। pushpa 2 जो मूवी है ना, वो विक्की कौशल की पिक्चर आ रही थी छावा, उससे क्लैश होने वाला था, लेकिन छावा के मेकर्स ने डिसाइड किया कि हम क्लैश टाल देंगे, उसको पोस्टपोन कर देंगे। उन्होंने छावा की डेट बदल दी। पुष्पा भाऊ का खौफ तो है, मानो या ना मानो, मेरे हिसाब से, मेरे ओपिनियन में भैया समझदारी दिखाई उन्होंने, दोनों फिल्मों को नुकसान होता। नमस्कार, आप देखना स्टार्ट कर चुके चैनल Parde ke pichhe। सबसे पहले चैनल सब्सक्राइब कर डालो। pushpa 2 भी पहले 6 दिसंबर को आने वाली थी, फिर उन्होंने एक दिन पहले कर दिया, अब ये 5 दिसंबर को आएगी। और छावा जो पोस्टपोन हुई ना, वो आएगी अब जनवरी 2025 में जाके। pushpa 2 को आप ये मान लो गाइस के रिलीज में पूरा महीना बाकी है और अभी से इसकी हाइप बहुत तगड़ी है। देश ही नहीं विदेशों में भी इसकी जो Advance Booking है ना, वो अभी से तगड़ी दिख रही है। एग्जाम्पल दूं मैं आपको, नॉर्थ अमेरिका में अभी पुष्पा भाऊ के जो टिकट्स है ना pushpa 2 के, वो 15,000 बिक चुके बुकिंग ओपन होते ही। यहाँ पे एक फनी बात बोलूंगा मैं आपसे, एक्टर्स होते हैं ज़्यादातर अनएजुकेटेड होते हैं, फॉर्मल एजुकेशन होती है, बहुत ज़्यादा एजुकेटेड नहीं होते, लेकिन उनकी विदेशों तक में कमाई हो रही है। और यहाँ हम डिग्रियां लेके घर बैठे हैं, इंजीनियर्स की, मैनेजमेंट की। अब धीरे धीरे समझ में आ रहा है कि डिग्री गोल करके क्यों दी जाती है। तो अपन आ जाते हैं टॉपिक पे दोबारा से pushpa 2 के। तो भैया ओवरसीज में pushpa 2 जो है ना, अपने इंडिया में 5 दिसंबर को आएगी, ओवरसीज में ये 4 दिसंबर को रिलीज हो जाएगी, एक दिन पहले। हम देखेंगे 5 को, वो देख लेंगे 4 को, एक दिन पहले ही। मुझे इसका रीजन नहीं मालूम, पर रिलीज डेट ऐसी फिक्स हुई है। एक और अपडेट, पहले आया था कि श्रद्धा का इसमें आइटम सॉन्ग होना है, उसके लिए श्रद्धा कपूर ने 5 करोड़ मांग लिए एक गाने के। इतनी हाई कॉस्ट इसलिए मांगी श्रद्धा ने क्योंकि ऊ अंतवा जो गाना आया था ना, उसमें सामंता ने भी 5 करोड़ लिए थे उस गाने के। फिर अभी अभी स्त्री 2 चली है भयंकर, तो श्रद्धा का मांगना बनता था, लेकिन मेकर्स को ये बात जमी नहीं और जो आइटम सॉन्ग था ना, उससे श्रद्धा को बाहर कर दिया। अब सुनने में खबर ये आ रही है कि तृप्ति को ले रहे हैं वो उस गाने में। किसी भी फिल्म में ग्लैमर का कोई भी पार्ट हो, तृप्ति डिमरी का नाम पहले आ जाता है। आप तो अंदाजा लगा के आप बताओ आपको क्या लग रहा है इसकी मतलब pushpa 2 की ओपनिंग कितनी जा सकती है। ट्रेड वाले तो 270 करोड़ बता रहे हैं पहले ही दिन का, आप अपना बताओ। allu arjun के फैन हो तो भी, नहीं हो तो भी, फिल्म तो हम सबको देखनी है, आप बताओ फिर भी। अब आ जाते हैं बोनस अपडेट पे। तो भैया देवरा जो मूवी है ना जूनियर एनटीआर की, वो ओटीटी पे रिलीज हो चुकी, तो जिन्होंने उस टाइम थिएटर में नहीं देखी ना, वो जाके देख लो। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करो, शेयर करो। अभी तक चैनल नहीं सब्सक्राइब किया तो चैनल जरूर सब्सक्राइब करके जाओ। मेरे वीडियो की क्वालिटी हल्की हो सकती है, पर कंटेंट की क्वालिटी हल्की नहीं होने दूंगा, प्रॉमिस करता हूं मैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।